नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे इस चैनल एस्ट्रो सच पर दोस्तों अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें हर हर महादेव ओम नमो शिवाय जैमा दुरगा तो मित्रों आपने वैसे सुना होगा क्यो यह बिल्कुल सच है जोतिश शास्त्र में ऐसे अनेक उपाए हैं जिनके बारे में कम ही लोगों को पता है कि वे चमतकारिक रूप से अपना असर दिखाते हैं उन्ही में से एक है जल प्रयोग नव ग्रहों की पीड़ा शांत करने जीवन में तरक्की के रास्ते खोलने और विवाहकारियों में आ रही रुकावटें दूर करने के लिए आपको बस एक लोटा जल का प्रयोग करना है जल का प्रयोग अलग-अलग कारियों के लिए अलग-अलग तरीके से किया जाता है जल जहां भगवान शिव की सबसे प्रिय वस्तू है वहीं पीपल में जल इस वीडियो को ध्यान से सुने, पूरा सुने, आधा अधूरा सुनने से कोई लाभ नहीं होगा, चलो चलते हैं। तो संपूर्ण संसार केवल जल जल से भरा हुआ था, और हमारे शरीर पंच धातू से निर्मित है, जिसमें जल का तत्व अधिक है। दूर करने का काम करते हैं। आज की जो का विशय है, जल के बारे में मैं आप लोगों को इसका कोई चमतकारिक उपाय बताऊंगा, जो उपाय आपके जीवन को अमरित जैसा बना देंगे। आपके जीवन में चलिये विश्व है, उसे समाप्त करेंगे। वे इसका मतलब है कि आपके जीवन में में जो परेशानी चल रही है, उस परेशानी को दूर करेंगे। और इस वीडियो को देखने के पश्चात में 101% दावे के साथ कहना चाहूंगा। यदि आप सब वीडियो को देख लेंगे तो आपके गरीबी को मिटने से, आपके जीवन को बाहर आने से, आपको धनवान बनने से कोई नहीं रोक सकता। इसी के साथ साथ आपके जीवन में है। उसे दूर करने से दुनिया की कोई भी शक्ती नहीं रोक पाएंगे। और जैसे की कुबेर जी है, यह भी की गणना में आते हैं, तो आज मैं आप लोगों को रात में सोने से पहले एक लोटा जल इस जगह पर रख देना, फिर देखना, आपकी किसमत कैसे चमके देंगे। आप हमारे वीडियो के टाइटल देख ही चुके हैं, जनहित एवं जन अध्यात्म होते हैं, हमारे चैनल का मकसद ही है, जनहित एवं जनकल्यान करना, हमारे वीडियो में व्यूज आए या ना आए, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, यदि हमारे वीडियो को देख करके आप में से किसी एक भी बंधू का आप में से किसी एक भी बहनों का यदि भला होता है, तो हमें भी अच्छा लगता है, हमें भी पुण्य की प्राप्ती होती है, तो लिए मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, जल्द किस तरह से हमारे जीवन को बाहर लाने का काम करेंगे, हमें हमारे जीवन में धन संबंधी परेशानी है, जीवन में किसी इस से आमें गिरे इस से निकलने का कोई उपाय बताएं देखिए आप उपाय करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते कोई बात नहीं केवल जानकारी के लिए अपने ग्यान बढ़ाने के लिए अपने नौलेज बढ़ाने के लिए अपनी नौलेज को आप जो इंप्रूव करन लाल बहुत ही प्राचीन ज्योतिश भूख है और इसी के साथ साथ बहुत सारे हमा एतंत्र शास्त्र के बुक में भी स्पष्ट लिखे हुए हैं। नहीं होता तो कल आप हमारे चैनल गरुट धर्मार्थ को सब्सक्राइब कर लेना बिलकुल दावे के साथ कहते हैं। किन्तु ये उपाय करेंगे पूरे विश्वास रखना है, पूरी श्रद्धा रखना है क्योंकि श्रद्धा नियम, संयम और विश्वास पर टोने टोट के अपने प्रभाव दिखाते हैं। तो आपको करना क्या है? शुकल पक्ष के सोमवार से? जी हाँ, शुकल के सोमवार से पूरे एक पक्ष तक, अर्थात पूरे एक शुकल तक, यदि आपकी कोई मनोरत है, क्योंकि इच्छा है, कोई कामना है, तो पीपल की जड़ पर नित्य आपको सुभह के समय में शुकल सोमवार से आपको शुरू करना है, और पूरे शुकल अर्थात एक कम से कम पंद्रह दिनों तक, लगातार पीपल की जड़ में आपको बिलकुल ही मनोकामना बोलते हुए मनोरत हुए, आपको जल चड़ाने अर्थात जल डालना है, तो ऐसा समझा जाता है, या फिर कोई सा बिलकुल ही आपको पीपल की जड़ में आपको जल डालना है, तो बड़े से इच्छा की पूरती होती है, किन्तू जब तक यह आप जल डालते रहे, अपनी इच्छा के बारे में किसी को नहीं बता रहा है, देखिए, उपाए तभी फलकारी हो दें, जब आप गुपत जल के इसका दूसरा प्रयोग आईए जानते हैं, तो शाम के समय में सूर्य या के पश्चात ध्यान से सुनना, वैसे तो यह उपाय को माता बहनों को अवश्य करना चाहिए, तो यह ज्यादा लाब प्रदान कर दें, आप अपने घर के वाइफ को बोल सकते हैं, आप अपने दो बूंद चित्र की डाल देना है, और एक आपको रेड कलर की पुषपांजली रेड कलर की पुषपा न मिलने पर, आप जो व्याइट कलर की पोस्ट भी ले सकते हैं, कोई भी पुषप हो, यदि गुलाबी की पोस्ट हो, तो फिर इसे अति उत्तम कहे जाते हैं, और एक लोटा जल लेना है, आपको दो बूंद उसमें इतना डालना है, और एक आपको पुषपा उसमें डाल देना है, और इसे घर के द्वार पर आपको रखना है, इससे आपको अपने घर के मुख्य द्वार पर बिलकुल ही आपको रखना है, तो इससे क्या होता है, माता ल लक्ष्मी के आगमन के लिए पहले समय में आप जरूर देखना एक लोटा जल घर के द्वार पर रखा जाता था। इसलिए पहले लोग संपन्न होते थे, पहले के लोग में भविश्य होते थे, पहले लोग बीमार नहीं पड़ते थे। तो यदि आप आज जो है, यदि आप भी यह क्रिया शुरू करते हैं, घर के द्वार पर एक लोटा जल उस मित्र डाल के पोस्ट प्रदान करके रखते हैं, तो इसे लक्ष्मी का बंधन होते हैं। आप में से अधिकतर लोग हैं, ना गुरू, हमारे घर में पैसे आते तो हैं, किन्तु पैसा फिर ले जाते हैं पैसा बिलकुल ही ठहरता नहीं है, तो यह उपाय करने के पश्चात आपके में पैसा मिलना शुरू हो जाएंगे। अर्थात आप लक्ष्मी का आदर करना शुरू करेंगे, तो लाइक्स में स्थाई रूप से आपके घर में बंध जाएंगे। दिन दुगनी रात, रामबान की तरह काम करते हैं और चैनल के ही मकसद है। जनहित एवं जनकल्यान करना सही जानकारी बता देखिए। इसमें तो आपको कोई ज्यादा पैसे नहीं लगने वाले, आपको करके देखने में इसमें क्या हर्ज है, बिलकुल करके देखिए, इसमें लाब मिले। इ शिइंतु यदि आप अपने घर के सामने में जल रखते हैं और जल सीज़ करके, यदि आप वह सामने वाले मानव आपके घर में प्रवेश करते हैं तो जल तत्व उस मानव के साथ में आने वाले नकारात्मक शकती को, नेगिटिव उर्जा को वहां से भगा देते हैं, भी बाहर से घूम करके आ रहे हैं, बिल्कुल ही घर में घुसने से पहले, कदम रखने से पहले, एक बार जल्द बिल्कुल ही अपने में डाल दीजिए, फिर आप अपने घर में प्रवेश करें, तो आपके घर में आपके साथ में यदि कोई नकारात्मक शक्ती आ गई है, ग मनुष्य को छोड़ करके जीतने भी संसार में योनी है, कोई योनी जल्तत्व को बरदाश्ट नहीं कर पाते, यहां तक कि प्रेत के उपर में यदि आप जल डालें, तो भस्म हो जाएंगे, क्योंकि ईश्वर ने मनुष्य योनी को सर्वोत्तम योनी बनाये है, और मनुष योनी को ही कर्मियों नहीं कह जाते हैं, इसके पश्चात जल्का एक और जबरदस्त उपयोग बता रहा हूँ, यदि आप वीडियो को यहीं पर छोड़ करके जाएंगे, तो अब आपको सारी जिंदगी पच्चताना पड़ जाएगा, दर्शकों अभी जो उपाए बताऊ यह उपाए आपके पूरी जिंदगी को लाइफ को बदल देंगे, करना क्या है? आपको सोने से पहले एक टांग दें कि लोटरी लेना है, एक तांबे की लोटरी लेना है और एक लोटा साथ जल लेना है और आपको इसे अपने बेड के नीचे में रखना है, तकिये के कुल करके उठने के पश्चात, कोई सा भी पूल आपके घर के आसपास में कोई सा भी फूल हो फूल चलेंगे, बाकी नहीं तो कोई सा भी फूल जैसे की मदार का पुष्प है, और जैसे की गुढ़हल के पुष्प है, गुलाब के पुष्पों ईशा भी पुष्ट हो, उ वैसे वैसे आपकी जीवन भी खेलना शुरू हो जाएंगे, जैसे जैसे वह जो पौधा में आप जल्द डालना शुरू करेंगे, बिल्कुल ही वैसे वैसे आपके जीवन में बाहर आएंगे, आपके जीवन भी उस पौधे की तरह खेलने लगेंगे, फूलने लगे होंगे, आपके जीवन में धन संबंधी समस्याएं, बिलकुल ही उसमें एक पोस्ट आप स्वयम देखना जैसे आएंगे वैसे आपके जीवन में भी उसी पुष्प भांती आपको पैसा मिलना शुरू हो जाएंगे मैं जो उपाय बताता हूँ वो सट का जानकारी होते हैं, अमूल्य जानकारी होते हैं क्योंकि यदि आप जो किसी भी जैसे पोस्ट में आप जो जल डालते हैं तो इससे भगवान गणेश जी प्रसन्न होते हैं क्योंकि जीतने भी पेड़ पौधे हैं, ये सब किसी को समर्पित है, ये बुद्ध ग्रह को समर्पित है, बुद्ध ग्रह का स्वामी कौन है, भगवान गणेश जी है, मैं ट्रोल, आज की यदी में दुनिया में जाऊं तो बहुत सारे इसका बेनिफिट आपको हासिल होगा बिल्कुल ही, इसलिए मैं संपूर्ण जानकारी विस्तार से नहीं बताता, बिट्टू लंबी हो जाती है, इसलिए मैं कहना चाहूंगा, आप जो है, नित्य हमने यहां पर चार तरीके बताएं हैं, चार में से दो को अवश्य फॉलो करें, आपके जीवन में बाहर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें